दोस्तों, आज की कहानी है दीदी आप मुझसे वैसे कहिए जैसे माँ से कहती हैं। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर रोज नया वीडियो। मायके की चौखट पर पैर रखती नंदिनी के पैर थिरकने से लगे जैसे कोई हिचकिचाहट सी हो, पर दोनों बच्चे शोर करते करते अंदर आंगन की तरफ बढ़ने लगे। नानी नानू नानी नानू की धुन लगाते हुए तभी सोफिया बाहर को आई और प्यार से दोनों को गले लगाते हुए बोली, आ गई मेरी गट्टू मिट्टू, मामी तो कब से इंतजार कर रही थी। संजल नीचे आओ, देखो बहू आ गई। इतने में मधुर भी सामान लेकर अंदर आ गए। सबके चेहरे पर खुशी, पर नंदिनी ऊपर से खुश पर अंदर ही अंदर अनमनी सी थी। पता नहीं सोफिया कैसा व्यवहार करेगी, सोच रही होगी अगर इस साल नंदन रानी न आती तो क्या बिगड़ जाता। फिलहाल रात ही हो गई थी, वो थकावट का बहाना करके खा पी कर जल्दी माँ के कमरे में आ गई। इधर सोफिया सुबह नाश्ते का और दिन भर का मेन्यू तैयार करने लगी। दीदी को मूंग दाल चीला पसंद है तो कल नाश्ते में यही बनाऊंगी। दोपहर बच्चों की पसंद कढ़ी चावल और रात में पाव भाजी। यही सोच दाल भिगो देती और मधुर को सख्त हिदायत देते हुए कहती है, कल पहले मेरी सब्जी ला कर दे। तभी फैक्ट्री चाहे बाकी गृहस्थी का सारा सामान, राशन, सूखा नाश्ता वगैरह अपनी नंदिनी के आते से पहले ही मंगा कर रख लिया था उसने, ताकि सासू माँ और ससुर जी की अनुपस्थिति में घर में किसी तरह की कोई कमी न रहे। आदत के मुताबिक नंदिनी आवाज देने लगी, माँ गाउन तो निकाल दो। फटाक से सोफिया आकर उसे गाउन पकड़ाती और कहती, दीदी मम्मी जी गई हैं बड़े भाई साहब के यहाँ अमेरिका, पर यहाँ मैं हूँ ना, आप मुझसे वैसी कहिए जैसे माँ से कहती हैं। अपनी छोटी प्यारी भाभी की ये बातें सुनकर नंदिनी के माँ के न होने पर भाभियों के नंद के प्रति व्यवहार के सारे पूर्वाग्रह मिट गए और खुशी से अपनी भाभी को गले लगाने लगी। उसकी प्यारी आवाज़, दीदी मैं हूँ ना। अगली सुबह उसके फेवरेट मूंग दाल पकौड़े की खुशबू के साथ उसके मन को में महका रही थी। दोस्तों, ऐसे ही होता है, हम आमतौर पर ये धारणा बना लेते हैं कि मायका का मतलब सिर्फ और सिर्फ माँ से, बल्कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं। हमारा खुद का व्यवहार और भाभियों के प्रति अपनापन, उन पर विश्वास, उनके प्रति शैली और बहन जैसा प्यार हमारे रिश्ते को तय करता है और उसे एक मुकाम देता है। कोई भी रिश्ता एक तरफा नहीं कर नहीं चलता, इसलिए ये कोशिश करनी चाहिए कि रिश्ता और प्यार, विश्वास व प्रेम की डोर के साथ माँ बाप की अनुपस्थिति भी खुशबू से चलता रहे, सोफिया और नंदिनी के रिश्ते की तरह।